अस कहीं चलेऊ बालिसुत फिरी आयऊ हनुमंत, तासु प्रीति प्रभुसन कही मगन भय भगवंत। कुलिसहु चाही कठोर अति कोमल कुसुमहु चाही। चित्त खगेश राम कर समुझी परई कहु काही। तुम मम सखा भरत सम भ्राता, सदा रहेउ पुर आवत जाता। वचन सुनत उपजा सुख भारी, परेउ चरण भरिलोचन बारी। राम राज बैठे त्रिलोका, हर्षित भय गए सब शोका। भयउ न कर काहू सन कोई, राम प्रताप विषमता खोई। नमस्कार व्यूअर्स, और आप सब लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मेरा रामचरितमानस का पाठ अवश्य देखते होंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमने कल तक कहाँ तक पढ़ा था और आप लोगों ने कहाँ तक जाना था। आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि फाइनेंस का जो बजट है वो आ गया है। आ, क्या है आ, उसमें वो आप सब लोग जानते हैं, मुझे कहने की कोई ज़रूरत नहीं है क्या कुछ दिया है। जो सब <laughs> दिया था पहले पहले की सरकारों ने वो सब छीन लिया है। तो जो एज़ पर जो टैक्स पेयर हैं उनके अकॉर्डिंग मैं बोलती हूँ कि उनको क्या मिला है, ज़रा सोच करके बताएं। और बाकी का तो जो लोग नए टैक्स पे करते ही नहीं है उनका तो मैं कह ही नहीं सकती कुछ भी। वो लोग किस हद से, मतलब किस हक से कहेंगे और किस हक से वो तो उसी जो मोदी जी कह रहे हैं वो उसी में लगे रहेंगे। Modi Modi नमो नमो, Modi Modi नमो नमो, दैट्स इट, बस यही रहेगा। चलिए फिर ठीक है, हम अपने काम पे लगते हैं, हम अपने पार्ट पर चलते हैं। हमें राम से कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम मैं राम जी का पाठ कर रही हूँ और मुझे राम जी से कोई प्रॉब्लम नहीं है, रामचरितमानस से कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल किसी एक परसेंट भी, आधा परसेंट भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट मुझे प्रॉब्लम है गलत तरीक़ों से, जो राम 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 कह के मरा मरा करते हैं, उन लोगों से प्रॉब्लम है मुझे। मार दिया करते हैं राम के पीछे। और अभी राम राम करते जाएंगे। बजरंग दल के लोगों ने कितना गौ हत्याएं की है मुरादाबाद में, मुझे उन लोगों से प्रॉब्लम है।
आते हैं अपने पाठ पर कि कल तक हमने क्या जाना था। तो कल तक था अंगद के विनम्र वचन सुनकर करुणा की सीमा प्रभु श्री रघुनाथ जी ने उनको उठाकर हृदय से लगा लिया। प्रभु के नेत्र कमलों में जल भर आया। तब भगवान ने अपने हृदय को हृदय की माला, वस्त्र और मणि रत्नों के आभूषण बाली पुत्र अंगद को पहनाकर और बहुत प्रकार से समझाकर उनकी विदाई की। भक्त की करनी को याद करके भरत जी छोटे भाई शत्रुघ्न जी और लक्ष्मण जी सहित उनको पहुँचाने चले। अंगद के हृदय में थोड़ा प्रेम नहीं है, अर्थात बहुत ही अधिक प्रेम है। वे फिर फिर कर मतलब पीछे मुड़ मुड़ कर श्री राम जी की ओर देखते हैं कि वो मुझे फिर से बुला लें और बार बार दंडवत प्रणाम करते हैं। मन में ऐसा आता है कि श्री राम जी मुझे रहने को कह दें। वे श्री राम जी के देखने की, बोलने की, चलने की तथा हंसकर मिलने की रीति को याद करके सोचते हैं, दुखी होते हैं। किंतु प्रभु का रूप देखकर बहुत से विनम्र वचन कहकर तथा हृदय में चरण कमलों को याद रखकर वे चले। अत्यंत आदर के साथ सब वानरों को पहुंचाकर भाइयों सहित भरत जी लौट आए। तब हनुमान जी ने सुग्रीव के चरण पकड़कर अनेक प्रकार से विनती की और कहा, हे देव, दस दिन श्री रघुनाथ जी की चरण सेवा करके फिर मैं आकर के आपको चरणों में, चरणों के दर्शन करूँगा। सुग्रीव ने कहा, हे पवन कुमार, तुम पुण्य की सीमा हो, पुण्य की राशि हो, जो भगवान ने तुमको अपनी सेवा में रख लिया। जाकर कृपा धाम श्री राम जी की सेवा करो। सब वानर ऐसा कहकर तुरंत चल पड़े। अंगद ने कहा, हे हनुमान सुनो। तो हनुमान जी क्या, अंगद जी क्या कहते हैं हनुमान से, आज का पाठ में हम जानेंगे। तो अब आप सब लोग जानना चाहते होंगे कि पाठ का उद्देश्य उद्देश्य शुभ कार्य है, एक मंदिर के लिए है। चाहती हूँ इसमें आप लोगों का सहयोग मिले मुझे। आप लोग सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, सो दैट मैंने जो ये प्रण लिया है उसे मैं पूर्ण कर पाऊँ, इस उद्देश्य को पूर्ण कर पाऊँ मैं अपने। आ, तो बस यही था। और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मैं मंदिर की वीडियोस में डालती हूँ, आप लोग देखिए और मुझे बताएं कि मेरा पाठ आपको कैसा लगता है। आपको आ, कोई अगर कम, कमी तो है, मुझे पता है कमियां हैं, तो कमियों को भी उजागर कीजिए ताकि मैं आ, उन्हें और अगर उसे सही करने का कोई उपाय बता सकते हैं तो बताएं, ज़रूर ज़रूर बताएं। तो मैं मंदिर की वीडियो डालती हूँ, आप लोग देखिए।
तो वो मंदिर की वीडियो आपने देखी, आपको वो कैसी लगी? तो आते हैं हम अपने पार्ट पर, शुरू करते हैं आज का पार्ट। आप लोगों को अगर सामाजिक कार्यों में रुचि है मुझे बताएँ, और मैं किस तरीके से सामाजिक कार्यों में हिस्सा बन सकती हूँ, सामाजिक कार्यों का हिस्सा हिस्सा बन सकती हूँ, वो भी आप मुझे बता सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का पाठ। स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का अपने इस कार्यक्रम रामचरितमानस के उत्तराखंड पाठ में। कयहु दंडवत प्रभु से तुम ही कयहु कर जोरी, बार बार रघुनायक ही सुरती करायहु मोरी। मैं तुमसे हाथ जोड़कर कहता हूँ, प्रभु से मेरी दंडवत कहना और श्री रघुनाथ जी को बार बार मेरी याद कराते रहना। अस कहीं चले बालू बाली सुत फिरी आयु हनुमंत, तासु प्रीति प्रभु सन कही मगन भय भगवंत। कुली सहु चाही कठोर अति कोमल कुसुमहि चाही, चित्त खगेश राम कर समझी परई कहु काही। ऐसा कहकर बालीपुत्र अंगद चले, तब हनुमान जी लौट आए और आकर प्रभु से उनका प्रेम वर्णन किया। उसे सुनकर भगवान प्रेम मगन हो गए। काकभूषण जी कहते हैं, हे गरुड़ जी, श्री राम जी का चित्त वज्र से भी अत्यंत कठोर और फूल से भी अत्यंत कोमल है, तब कहिए वह किसकी समझ में आ सकता है। पुनि कृपाल लियो बोल निषादा, दीन भूषण बसन प्रसादा। जाहु भवन मम सुमिरन कयहु, मम कर्म बचन धर्म अनुसरेहु। फिर कृपालु श्री राम जी ने निषाद राज को बुला लिया और उसे भूषण वस्त्र प्रसाद में दिए। फिर कहा, अब तुम भी घर जाओ, वहाँ मेरा स्मरण करते रहना और मन वचन तथा कर्म से धर्म के अनुसार चलना। तुम्हें मम सखा भरत सम भ्राता, सदा रहु आवत जाता। वचन सुनत उपजा सुर सुख भारी, परे चरण भरी लोचन बारी। तुम मेरे मित्र हो और भरत के भी, भरत के समान भाई हो। अयोध्या में सदा आते जाते रहना। यह वचन सुनते ही उसको भारी सुख उत्पन्न हुआ। नेत्रों में आनंद और प्रेम के आंसुओं का जल भरकर वह चरणों में गिर पड़ा। चरण नलिन उर धरि गृह आवा, प्रभु स्वभाव परिजन सुनावा। रघुपति चरित देखी पुरवासी, पुनि पुनि कहीं धन्य सुख राशि। फिर भगवान के चरण कमलों को हृदय में रखकर वह घर आया और आकर अपने कुटुंबियों को उसने प्रभु का स्वभाव सुनाया। श्री रघुनाथ जी का यह चरित्र देखकर अवधपुरवासी बार बार कहते हैं कि सुख कि सुख की राशि श्री रामचंद्र जी धन्य हैं।
राम राज बैठे तिरलोका, हर्षित भय गए सब शोका। भयरु ना कर काहु सन कोई, राम प्रताप विषमता खोई। श्री रामचंद्र जी के राज्य पर प्रतिष्ठित हो, होने पर तीनों लोग हर्षित हो गए, उनके सारे शोक जाते रहे, कोई किसी से बैर नहीं रख करता। श्री रामचंद्र जी के प्रताप से सबकी विषमता मतलब आंतरिक भेदभाव मिट गया। वर्णाश्रम निज निज धर्म निरत वेद पथ लोग, चलही सदा पावही सुखही, नहीं भय शोक न रोग। सब लोग अपने अपने वर्ण और आश्रम के अनुकूल धर्म में तत्पर हुए सदा वेद मार्ग पर चलते हैं और सुख पाते हैं। उन्हें न किसी बात का भय है, न शोक है और ना कोई रोग ही सताता है। दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज नहीं काहू ही व्यापा। सब नर कई परस्पर प्रीति, चलही स्वधर्म निरत श्रुति नीति। राम राज्य में दैहिक, दैविक और भौतिक ताप किसी को नहीं व्यापते। सब मनुष्य परस्पर प्रेम करते हैं और वेदों में बताई हुई नीति मर्यादा में तत्पर रहकर अपने अपने धर्म का पालन करते हैं। चारेउ चरण धर्म जग माही, पूरी रहा सबने अग नाही। राम भगति रत नर अरु नारी, सकल परम गति के अधिकारी। धर्म अपने चारों चरणों, सत्य, शौच, दया और दान में जगत में परिपूर्ण हो रहा है। स्वप्न में भी कहीं पाप नहीं है। पुरुष और स्त्री सभी राम भक्ति के परायण हैं और सभी परम गति के, परम गति मतलब मोक्ष के अधिकारी हैं। अल्प मृत्यु नहीं कब न्यू पीरा, सब सुंदर सब विरुजन शरीरा। नहीं दरिद्र को दुखी न दीना, नहीं को अबुध न लक्षण हीना। छोटी अवस्था में मृत्यु नहीं होती, ना किसी को कोई पीड़ा होती है। सभी के शरीर सुंदर और निरोग हैं। ना कोई दरिद्र है, ना दुखी है, ना ही दीन है, ना कोई मूर्ख है, ना शुभ लक्षणों से हीन ही है। सब निर्धव धर्म रत पुनि नर अरु नारी चतुर सब गुनी। सब गुनी पंडित सब ज्ञानी, सब कृतज्ञ नहीं कपट सयानी। सभी दम्भ रहित हैं, धर्मपरायण हैं और पुण्यात्मा हैं। पुरुष और स्त्री सभी चतुर और गुणवान हैं। सभी गुणों का आदर करने वाले और पंडित हैं। सभी ज्ञानी हैं। सभी कृतज्ञ दूसरों के लिए दूसरों के किए हुए उपकार को मानने वाले हैं। कपट चतुराई धूर्तता किसी में नहीं है।
राम राज नवगेश सुनु सचराचर जगमाही, काल कर्म स्वभाव गुण कृत दुख काहू नाही। काकभूषण जी कहते हैं, हे पक्षीराज गरुड़ जी, सुनिए, श्री राम जी के राज्य में जड़ चेतन सारे जगत में काल कर्म स्वभाव और गुणों से उत्पन्न हुए दुख किसी को भी नहीं होते, अर्थात इनके बंधन में कोई नहीं है। भूमि सप्त सागर मेखला, एक भूप रघुपति कौशला। भुवन अनेक रोम पति जासु, यह प्रभुता कछु बहुत नतासु। अयोध्या में श्री रघुनाथ जी सात समुद्रों की मेखला करधनी वाली पृथ्वी के एकमात्र राजा हैं, जिनके एक एक रोम में अनेकों ब्रह्मांड हैं, उनके लिए सात द्वीपों की यह प्रभुता कुछ अधिक नहीं है। सो महिमा समुझत प्रभु केरी, यह बरनत हीनता घनेरी। सो महिमा खगेश जिन जानी, फिर ही चरित तिन्हु रति मानी। बल्कि प्रभु की उस महिमा को समझ लेने पर तो यह कहने में कि वे सात समुद्रों में घिरी हुई सप्तद्वीपमयी पृथ्वी के एक छत्र सम्राट हैं, उनकी ही बड़ी हीनता होती है। परंतु हे गरुड़ जी, जिन्होंने वह महिमा जान भी ली है, वे भी फिर इस लीला में बड़ा प्रेम मानते हैं। सो जाने कर फल यह लीला, कहीं मुनि बर दस सीला। राम राज कर सुख संपदा, बर न सकई भनीस शारदा। क्योंकि उस महिमा को भी जानने का फल यह लीला, इस लीला का अनुभव ही है। इंद्रियों का दमन करने वाले श्रेष्ठ महामुनि ऐसे कहते हैं, राम राज्य को सुख संपत्ति का वर्णन शेष जी और सरस्वती जी भी नहीं कर सकते। सब उदार सब पर उपकारी, विप्र चरण सेवक नर नारी। एक नारी व्रत रत सब झारी, ते मन वच क्रम पति हितकारी। सब नर नारी उदार हैं, सभी परोपकारी हैं और सभी ब्राह्मणों के चरणों के सेवक हैं। सभी पुरुष मात्र एक पत्नी व्रती हैं। इसी प्रकार स्त्रियाँ भी मन, वचन और कर्म से पति का हित करने वाली हैं। दंड जतिन कर भेद नर्तक नृत्य समाज, जीतहु मनहु सुनिए अस रामचंद्र के राज।
श्री रामचंद्र जी के राज्य में दंड केवल सन्यासियों के हाथों में है और भेद नाचने वालों के नृत्य समाज में है और जीतो शब्द केवल मन के जीतने के लिए ही सुनाई पड़ता है। अर्थात राजनीति में शत्रुओं को जीतने तथा चोर डाकुओं आदि को दमन करने के लिए साम, दाम, दंड, भेद यह चार उपाय किए जाते हैं। राम राज्य में कोई शत्रु है ही नहीं, इसलिए जीतो शब्द केवल मन के जीतने के लिए कहा जाता है, कोई अपराध करता ही नहीं, इसलिए दंड किसी को नहीं होता। दंड के शब्द केवल सन्यासियों के हाथ में रहने वाले दंड के लिए ही रह गया है तथा सभी अनुकूल होने के कारण भेद नीति की आवश्यकता ही नहीं रह गई। भेद शब्द केवल सुर ताल के भेद के लिए ही कामों में आता है। तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि जो जीतो शब्द है वो सिर्फ़ मन के जीतने के लिए है कि एक दूसरे का हम मन को जीतें, अपना मन जीतें या, या किसी दूसरे का हम मन को जीतें। और अगर कोई शत्रु शत्रु के लिए भी आ, कोई तो मैं कह रही थी कि दंड सिर्फ़ सन्यासियों के लिए है और वो संन्यासी ही दंड दे सकते हैं। और जीतो शब्द मन के जीतने के लिए होता है, किसी को जीतो या राजनीति से प्रेरित कुछ भी नहीं होता। तो ये मुझे बात बहुत ही अच्छी लगी कि पहले के टाइम में सतयुग में ये सब चीज़ें हुआ करती थी, बहुत ही अच्छी बात है। और जो लोग सुन रहे हैं कम से कम वो अपने जीवन में इस चीज़ को अपनाने की कोशिश करें। आगे चलते हैं। फूल ही परही सदा तरु कारण, रही एक संग गज पंचानन, खगमृग सहज बयरु बिसराई, सबने परस्पर प्रीति बढ़ाई। वनों में वृक्ष सदा फूलते फलते हैं और हाथी और सिंह बैर भूल भूल कर एक साथ रहते हैं। पक्षी और पशु सभी ने स्वाभाविक बैर भुलाकर आपस में प्रेम बढ़ा लिया है। कूजई खग मृग नाना वृंदा, अभय चरहिन बन करहि आनंदा। शीतल सुरभि पवन यह मंदा, गुंजत अली लय चली मकरंदा। पक्षी कूजते मीठी बोली बोलते हैं भांति भांति के पशुओं के समूह वन में निर्भय विचरण कर, विचरते और आनंद करते हैं। शीतल मंद सुगंधित पवन चलता रहता है। भौरे पुष्पों का रस लेकर चलते हुए गुंजार करते करते हैं। तो आज का पाठ मैं यहीं पर पूर्ण करती हूँ। कल फिर मिलेंगे। तब तक आप मेरा चैनल अवश्य सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।
परिवार और मित्रगणों को भी कहें कि वो भी सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि मैं जो एक शुभ कार्य करना चाहती हूँ वो मैं पूर्ण कर पाऊँ। तो कल फिर मिलते हैं एक नए पार्ट में, एक नई उमंग, एक नई तरंग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।